जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the smart edu for you में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फर्स्ट सेमेस्टर के बारे में। फर्स्ट सेमेस्टर में कितने थियरी सब्जेक्ट हैं, कितने प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हैं, सेशनल कितने नंबर का होता है, एससीए क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे और पूरी क्लियरिटी लेंगे। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स को पांच थियरी सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, जिसमें जिसमें सबसे पहला होता है कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट, सेकंड होता है अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट, थर्ड होता है अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट, फोर्थ होता है अप्लाइड केमिस्ट्री और फाइव फिफ्थ जो होता है वो होता है इंजीनियरिंग ड्राइंग फर्स्ट। तो इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट कितने कितने मार्क मार्क्स के हैं पहले वो मैं आपको बता दे रहा हूं। तो कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट में जो थियरी का पेपर होता है वो होता है पचास नंबर का, और अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट में जो पेपर होता है थियरी का वो भी होता है पचास नंबर का। अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट में जो पेपर होता है थियरी का वो भी पचास नंबर का होता है। अप्लाइड केमिस्ट्री का जो पेपर होता है वो भी पचास नंबर का होता है थियरी, और इंजीनियरिंग ड्राइंग फर्स्ट का जो थियरी होता है वो होता है साठ नंबर का। ठीक है, तो ये पांच सब्जेक्ट जो कि थियरी सब्जेक्ट हैं जिसमें आपको थियरी एग्जाम देना है, इन इसमें जो है इतने इतने नंबर का थियरी आपका होता है। कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट में आप कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप करते हैं और बेसिकली इस सब्जेक्ट में आपको ग्रामर से रिलेटेड स्टडी करनी होती है। अप्लाइड मैथमेटिक्स आप जानते होंगे, मैथमेटिक्स है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के कुछ पोर्शन मिला करके यहाँ पर मैथमेटिक्स में आपको पढ़ना होता है। अप्लाइड फिजिक्स में आप फर्स्ट ईयर के और सेकेंड ईयर के कुछ फिजिक्स के पार्ट पोर्शन मिला करके यहाँ पर अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट आपको पढ़ाया जाता है। केमिस्ट्री भी बेसिकली आपका फर्स्ट ईयर का होता है अप्लाइड केमिस्ट्री में जो आपको स्टडी करना होता है। इंजीनियरिंग ड्राइंग एक आपके लिए यहाँ पर नया सब्जेक्ट होता है जिसका सिलेबस हो सकता है मैं आगे चल के डिफाइंड करूँ। तो ये इनके थियरी नंबर्स थे जो कि इतने इतने नंबर का होता है। अब इनमें मैं प्रैक्टिकल भी बता दे रहा हूँ किसका किसका प्रैक्टिकल होता है। तो इसमें कम्युनिकेशन स्किल फर्स्ट का प्रैक्टिकल होता है जो कि होता है बीस नंबर का। सेकंड होता है अप्लाइड फिजिक्स फर्स्ट का प्रैक्टिकल जो कि ये भी होता है बीस नंबर का। अप्लाइड केमिस्ट्री का प्रैक्टिकल होता है जो कि होता है बीस नंबर का। तो ये आपके पांच थियरी सब्जेक्ट हैं और इनमें से तीन के प्रैक्टिकल भी होते हैं। इसके बाद आपका आता है बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। ये सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, इसमें कोई भी थियरी एग्जाम नहीं होता है, आपका सिर्फ वाइबा होता है और कुछ फाइल वगैरह लिखवाया जाता है। बेसिक ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को हम शॉर्ट फॉर्म में बीआईटी भी कहा जाता है और इसका एक लैब होता है जिसे हम बीआईटी लैब कहते हैं, जिसमें कंप्यूटर से रिलेटेड आपकी स्टडी कराई जाती है। वहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट वगैरह के बारे में भी आप स्टडी करते हैं। तो बेसिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जो एग्ज़ाम सॉरी जो वाइबा होता है, जो प्रैक्टिकल होता है, वो होता है साठ नंबर का।
और जनरल वर्कशॉप प्रैक्टिस फर्स्ट ये भी होता है 60 नंबर का और ये भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है आपका। तो जनरल वर्कशॉप में आप क्या करते हैं, आप अपने कॉलेज में जब विजिट करेंगे तो वहाँ आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के शॉप देखेंगे, जैसे fitting shop, fitter shop, welding shop, carpentry shop. तो वहाँ पर आप जाएंगे तो कारपेंट्री शॉप में आपको लकड़ी से रिलेटेड स्टडी कराई जाएगी, प्रैक्टिकल कराई जाएगी। वेल्डिंग शॉप में जाएंगे तो वेल्डिंग के बारे में आपको पढ़ाया जाएगा कि वेल्डिंग कितने प्रकार का होता है, वेल्डिंग कैसे किया जाता है। उसके बाद फिटिंग शॉप में जाएंगे तो आपको पाइप पाइप फिटिंग वगैरह के बारे में स्टडी किया जाएगा। तो मतलब बेसिकली ये आपको प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल है और यहाँ पर इंजीनियरिंग का जो प्रैक्टिकल होता है वो प्रैक्टिकल सारा यहाँ पर आ, सिखाया जाता है। और ये ऑल ट्रेड के स्टूडेंट यहाँ पर जा कर के हर जो शॉप होता है उस शॉप में विजिट करते हैं और इस शॉप में विजिट करके प्रैक्टिकल करते हैं उन सभी का जो शॉप उनसे रिलेटेड होता है। ठीक है, तो ये हो गया general workshop practice first first जिसका प्रैक्टिकल होता है सिक्सटी नंबर का। यहाँ पर सेशनल, सेशनल जो होता है वो सेशनल आपका दो चीज़ों को लेकर के बनता है। सबसे पहला तो आपका अटेंडेंस लेकर के बनता है, प्लस अटेंडेंस के साथ साथ आपका तीन सेशनल एग्ज़ाम टेस्ट भी होता है, आ, महीने महीने में कराया जाता है। बहुत से कॉलेज में कराया भी जाता है और बहुत से कॉलेज में ऐसे ही टीचर्स जो है स्टूडेंट के परफॉर्मेंस के आधार पर सेशनल मार्क्स दे देते हैं। तो ये जो मार्क्स होता है ये होता है 230 नंबर का और ये आपका अटेंडेंस और आपका जो सेशनल टेस्ट होता है वो उसको मिला करके दिया जाता है। सेशनल आपका तीन तीन बार होता है, तीन में से दो में, जिस दो में आपने सबसे मैक्सिमम मार्क्स गेन किया होगा उसका एवरेज निकाल करके यहाँ दिया जाता है। और आपका अटेंडेंस 75% से ऊपर है तो यहाँ पर कुछ मार्क्स आपका दे करके ऐड कर दिया जाता है और 230 मार्क्स में से आपको यहाँ पर सेशनल मार्क्स दिया जाता है। उसके बाद आता है एससीए यानी कि स्टूडेंट सेंटर्ड एक्टिविटी। ये समझ लीजिए एक तरह का कोई सब्जेक्ट या कोई प्रैक्टिकल नहीं है, ये समझ लीजिए कि एक तरह से गेम पीरियड होता है Polytechnic स्टूडेंट्स के लिए। यहाँ पर आपको इंग्लिश स्पीकिंग वगैरह सिखाया जाता है या स्टूडेंट्स को टास्क दिया जाता है कि वो बोर्ड पर आ करके एक एक टॉपिक वहाँ पर जा करके पढ़ाएं, या उनको जिसमें इंटरेस्ट होता है, जैसे किसी को सिंगिंग में इंटरेस्ट होता है तो सिंगिंग वहाँ पर देखा जाता है। मतलब पूरा ये इंजॉयफुल जो है पीरियड होता है स्टूडेंट्स का, ये SCA student centred activity. तो ये पूरा फ़र्स्ट सेमेस्टर में, फ़र्स्ट सेमेस्टर का आपका थियरी और प्रैक्टिकल है और सेशनल है। तो इतने इतने मार्क्स का आपका पेपर होता है और इस तरह से आपको मार्क्स मिलता हो मिलता है। ठीक है, तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम इस चैनल पर यूपी Polytechnic से रिलेटेड वीडियोज़ लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।